Hello friends, welcome to cook with Kinnari. मेरे किचन में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, पिज़्ज़ा नाम सुनते ही सबके मुंह में पानी आ जाता है, है ना? लेकिन अभी बाहर पिज़्ज़ा खाने जाना मुमकिन नहीं है, तो क्यों ना घर पे ही इंस्टेंट पिज़्ज़ा बनाया जाए। जी हाँ फ्रेंड्स, मैं आज आपके साथ इंस्टेंट Tawa Bread Pizza घर पर कैसे बनाते हैं उसकी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जो बच्चों को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। Tawa Bread Pizza बनाने के लिए मैंने यहाँ चार स्लाइस वाइट ब्रेड ली है, आप चाहो तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हो। तीन मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए टमाटर लिए हैं, दो ओनियन है बारीक कटी हुई, एक बड़ा कैप्सिकम है वो भी बारीक कटा हुआ है, दो चम्मच बटर है, चार टेबलस्पून सॉस है, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हो। ये प्रोसेस चीज़ है, लगभग सौ ग्राम है, आप मोज़रेला चीज़ भी यूज़ कर सकते हो। वन टेबलस्पून कुकिंग ऑयल है, वन टीस्पून चाट मसाला है, वन टीस्पून काली मिर्च की पाउडर है, वन टीस्पून नमक है। ये वेज मेयोनीज लिया है मैंने, ये ऑप्शनल है, ये ना हो तो भी पिज़्ज़ा अच्छा ही बनेगा। ओरेगानो है, ये कोई भी सुपरमार्केट में इजीली अवेलेबल है। चिली फ्लेक्स है। पिज़्ज़ा बनाने के लिए पहले एक मिक्सचर रेडी करेंगे। इसके लिए मैंने एक मिक्सिंग बॉल ले लिया है। अब उसमें कैप्सिकम डाल देंगे, बाद में अनियन डाल देंगे। फ्रेंड्स, सब्जियां यहाँ आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हो। अब टमाटर डाल देंगे, काली मिर्च की पाउडर डाल देंगे थोड़ी सी, चाट मसाला डाल देंगे और कुकिंग ऑयल डाल देंगे। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ी सी चीज़ डाल देंगे। अब अच्छे से मिला लेंगे मिक्सचर को।
लास्ट में नमक डाल देंगे। आप काला नमक भी ले सकते हो। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब सेकंड स्टेप में हम ब्रेड ले लेंगे। मैंने दो ब्रेड ली है यहाँ। पहले सॉस अप्लाई कर लेंगे अच्छे से। ये देखिए, सॉस अच्छे से मैंने स्प्रेड कर लिया है। अब मेयोनीज ले लेंगे, उसे भी अच्छे से स्प्रेड करना है। देखिए, मेयोनीज भी अच्छे से स्प्रेड हो गया है। अब है मिक्सचर की बारी। दो से तीन चम्मच मिक्सचर हम एक ब्रेड पे रखेंगे। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा ले सकते हो फ्रेंड्स। मैंने यहाँ तीन चम्मच जितना मिक्सचर लिया है। अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। ये देखिए, मिक्सचर को हमने ब्रेड पे अच्छे से रख दिया है, स्प्रेड कर लिया है। अब है चीज़ की बारी। तो थोड़ी सी चीज़ स्प्रिंकल कर लेंगे इस पर। चीज़ के बाद अभी थोड़ी सी ओरेगानो स्प्रिंकल कर लेंगे। थोड़ी सी चिली फ्लेक्स स्प्रिंकल कर लेंगे। ये देखिए, चारों स्लाइस मैंने रेडी कर ली है। अब चलते हैं थर्ड स्टेप पे, जो कि लास्ट स्टेप है। गैस ऑन करके पहले नॉनस्टिक तवा ले लेंगे। थोड़ा सा बटर अप्लाई कर लेंगे, फ्लेम लो रखेंगे। बटर गरम हो जाए फिर दो स्लाइस ब्रेड की रख देंगे। पहले मैंने दो स्लाइस ली है ब्रेड की। इसे बहुत केयरफुली रखनी है, लो फ्लेम रखनी है हमें। अब ब्रेड को लिड से कवर कर लेंगे। ये देखिए, तीन मिनट के बाद हमारा breadpizza बनकर रेडी हो गया है। अभी इसे सर्विंग प्लेट में ले लेंगे। बहुत केयरफुली लेना है। तो लीजिए, Tawa Bread Pizza बिल्कुल रेडी है खाने के लिए। बाहर जो पिज़्ज़ा मिलते हैं उससे तो कई ज़्यादा हेल्थी है ये पिज़्ज़ा। तो आप भी इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें और अपने कमेंट्स मुझे भेजते रहिए। मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।